अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज के इस लेक्चर के अंदर हम चैप्टर नंबर 14 के कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस के बारे में पढ़ेंगे और उनमें जो सबसे पहले हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है Fe+2 है, आयरन है। तो इन कंपाउंड्स के अंदर केमिकल इक्वेशन को कंप्लीट करने का एक पैटर्न है, हमने सिर्फ उस पैटर्न को नोट कर लेना है, बाकी हमारी जो भी इक्वेशंस होंगी वो आसानी से जो होंगी वो कंप्लीट हो जाएंगी। तो अब हम इसकी तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले देखें कि हमारे पास जो आयरन है वो दो ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर पाया जाता है। एक जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो है Fe+2 और दूसरी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो है Fe+3। अब देखें ये जो हमारे पास Fe+2 state में ये ग्रीन कलर में पाया जाता है, ठीक है, और Fe+3 में ये आपका येलो कलर में पाया जाता है। और जब भी हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव 2 हो तो उसके लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं फेरस, ओ यू एस एस की जो टर्म है वो हम यूज़ करते हैं। और जब भी हमारे पास Fe+3 हो तो उसके लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं इक की यूज़ करते हैं, यानी फेरिक की जो है वो हम टर्म यूज़ करते हैं। इसमें Fe+2 जो है वाटर के अंदर आपका वो अनस्टेबल होता है, यानी आप जैसे ही एक्वस सॉल्यूशन बनाएंगे एफ, तो ये Fe+2 जो है वो आहिस्ता आहिस्ता Fe+3 के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखें इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है ये पॉजिटिव 2 से पॉजिटिव 3 की तरफ जा रही है। जब भी किसी की ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़े तो हम कहते हैं कि ये कंपाउंड हमारा क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है। और ऑक्सीडेशन के बारे में पता है, oxidation mean loss of electron, ठीक है। अब देखें ये ख़ुद तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, और ये जो एक्ट करेगा वो as a reducing agent act करेगा। ये एक हमने बेसिक सी चीज़ Fe+2 के बारे में सीख ली है। और इसके जो आमतौर पे सवाल आते हैं, इक्वेशंस आती हैं, उन इक्वेशंस को जो है वो आ, पूछा जाता है कि Fe+2 as a oxidising reducing agent जो है वो आप एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तो अब इसमें देखिए जो सबसे पहली प्रॉपर्टी है Fe+2 की, ये आपके पास इसकी कैटालिटिक प्रॉपर्टी है। अब पेपर में जो सवाल आएगा वो आपका बोला जाएगा कि आप जो है वो एफ आयरन की जो कैटालिटिक प्रॉपर्टीज़ हैं उनको जो है वो with a suitable example explain कर दें। तो सबसे पहले आपको पता है कि भाई आयरन जो है वो हैबर प्रोसेस के अंदर, हैबर प्रोसेस एक प्रोसेस है जिसमें जो है वो अमोनिया को हम प्रिपेयर करते हैं और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की मदद से, और उसमें हमारा जो कैटलिस्ट होता है वो आयरन जो है वो कैटलिस्ट के तौर पर यूज़ होता है, ठीक है। और नाइट्रोजन जो है वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन ऑफ एयर के ज़रिए हम ऑब्टेन कर लेते हैं, और हाइड्रोजन जो है वो आमतौर पर हम क्रैकिंग के ज़रिए जो है वो हासिल करते हैं, ठीक है। ये छोटी सी कैटालिटिक प्रॉपर्टी हो गई। अब दूसरी कैटालिटिक प्रॉपर्टी होती है कि जिसके अंदर Fe+2 यानी हमारा जो पर सल्फेट का रिएक्शन होता है, यानी पर सल्फेट और आयोडाइड का जो रिएक्शन होता है, उसमें हम Fe+2 को एज अ जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर एक्ट करते हैं, ठीक है। अब इसका रिएक्शन देख लेते हैं हम। देखें ये हमारे पास एस टू ओ एट, एक होता है सल्फेट एस ओ फोर, एक होता है पर सल्फेट। पर सल्फेट में दो जो है वो सल्फर होते हैं और आठ जो है ऑक्सीजन होते हैं। तो याद करने का तरीका ये कि सल्फेट में एक सल्फर है, चार ऑक्सीजन है, और पर सल्फेट में उसके अंदर डबल है, यानी दो सल्फर हैं और आठ ऑक्सीजन है, ठीक है। तो जब पर सल्फेट और आयोडाइड का रिएक्शन होता है in the presence of F E plus two, F E plus two तो जो है वो खुद कन्वर्ट हो जाता है एफ ई प्लस थ्री में, और ये जो आयोडाइड है ये आयोडाइड जो है वो आपका आयोडीन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ अब आपको नज़र आ रहा है कि ये माइनस वन है, माइनस वन से किस पे जा रहा है, ज़ीरो पे जा रहा है। इसकी ऑक्सीजन स्टेट क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन हो रही है, ठीक है। और पर सल्फेट में देख लें, यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो आपको कम होता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ पर भी ऑक्सीजन आपको कम होता हुआ नज़र आए तो आप फ़ौरन समझ जाएं कि ये क्या हो रही है, आपकी रिडक्शन हो रही है। तो इसके अंदर जो पर सल्फेट है वो सल्फेट के अंदर क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, और आयोडाइड जो है वो आपका आयोडीन के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है। अब पेपर में आमतौर पर ना इसका मैकेनिज़्म आता है कि आप इसका मैकेनिज़्म लिख दें थ्री मार्क्स के अंदर। तो एक तो ये हो गई आपकी कि भाई आपसे पूछा जाएगा कि आयरन की कैटालिटिक प्रॉपर्टी लिख दें। दूसरा सवाल जो आएगा वो ये आएगा कि आप जो है मैकेनिज़्म लिख दें, mechanism of, mechanism of F E plus two as a reducing agent या एज पर सल्फेट और आयोडाइड के साथ। तो सबसे पहले देखें कि इसमें जो चीज़ नोट करने की, वो नोट करने की ये कि जो पर सल्फेट है एस टू ओ एट है, ये जो है आपका एफ ई प्लस थ्री के साथ रिएक्ट करता है, और जो सबसे पहली प्रोडक्ट होती है ये जो एफ ई प्लस टू है, ये F E plus two convert हो जाता है किसके अंदर, एफ ई प्लस थ्री के अंदर, यानी ये आपका क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है। और यहाँ पर जो एस टू ओ एट यानी पर सल्फेट है, पर सल्फेट जो है वो आपका कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, सल्फेट के अंदर। उसके बाद हम इसके अंदर बैलेंस कर लेते हैं कि यहाँ पर दो हैं तो यहाँ हम क्या लगा देंगे, टू लगा देंगे, और फिर हम इसके चार्ज को बैलेंस कर लेते हैं कि यहाँ पर दो हैं तो यहाँ हम थ्री लगा देंगे तो छः चार्ज हो जाएगा, और फिर इसी तरह से इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि ये आपका क्या हो जाए, बराबर हो जाए। उसके बाद ये जो एफ ई प्लस थ्री है इसको हम रिएक्ट करवाते हैं किसके साथ, आयोडाइड के साथ। जब आयोडाइड के साथ हम इसको रिएक्ट करवाते हैं तो ये आयोडाइड है ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, आयोडीन में, ठीक है। तो यहाँ आपको नज़र आ रहा है ये माइनस वन से किस पे जा रहा है, आपका ज़ीरो पे जा रहा है, ठीक है। और ये जो एफ ई प्लस टू है ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, एफ ई प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है। तो अब यहाँ पर देखें कि जब भी कोई कैटलिस्ट एज अ कोई भी element as a catalyst use होता है तो कैटलिस्ट की प्रॉपर्टी ये होती है कि शुरू में जितनी अमाउंट आपने ली होती है आखिर में भी जो है वो उतनी अमाउंट उसकी बचती है। तो अब यहाँ पर देखें कि जो एफ ई प्लस टू है ये एफ ई प्लस टू जो है वो जितना शुरू में हमने यूज़ लिया था उतना ही आखिर में जो है क्या हो रहा है आपका कंज्यूम हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखें F E plus two oxidise हो गया, इसने इसको क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। और एफ ई प्लस थ्री को देखें Fe+3 जो है वो ख़ुद रिड्यूस हो रहा है, ख़ुद रिड्यूस हो रहा है और इसको जो है वो आपका ऑक्सीडाइज कर रहा है, ठीक है। अब ये आपका Fe+2 और Fe+3 आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और ये टर्म वैसी आ जाएगी, ये वहाँ पर आ जाएगी, ये दो हैं, ये दो और एक इससे कैंसिल होंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, एक Fe+2 यहाँ पर आपका बच जाएगा। ये इसका क्या है आपका मैकेनिज्म है, ठीक है, ये थ्री मार्क्स में आ सकता है। अब हम जो है वो इनके रिएक्शंस की तरफ आते हैं, ठीक है। अब इसमें देखें कि जो भी Fe+2 मैंने आपको बताया कि ये आपका जो है वो अनस्टेबल होता है वाटर के अंदर, तो अब हम जैसे ही इसको वाटर में डिज़ोल्व करते हैं ना, तो ये आपका हाइड्रेटेड फॉर्म में आ जाता है। अब इसको देखिए कंफ्यूज मत हो, सिंपल सी टर्म यही है कि भाई ये ferroussulphate है, ये Fe+2 ferroussulphate की फॉर्म में मौजूद था। जब आपने इसको वाटर के साथ डिज़ोल्व किया तो ये जो Fe+2 है ये इसके जो सिक्स हाइड्रेटेड वाटर मॉलिक्यूल हैं उसके साथ कन्वर्ट हो जाता है और इस पे चार्ज क्या आता है, पॉजिटिव टू आता है। तो याद रखेंगे अगर आपके पास चाहे पॉजिटिव वन हो और सॉरी पॉजिटिव टू हो या पॉजिटिव थ्री हो, यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स के ऊपर है यहाँ पर आपका पॉजिटिव टू आ गया, इसका मतलब यहाँ आयरन जो है वो पॉजिटिव टू है, क्योंकि वाटर तो न्यूट्रल होता है, जीरो चार्ज होता है। अब इसका नाम देख लें, ये सिक्स है तो हमने लिख दिया हेक्सा, वाटर के लिए हम एक्वा का वर्ड यूज़ करते हैं, या आयरन है, और क्योंकि इस पर चार्ज टू है तो यहाँ पर हमने पॉजिटिव टू लगा दिया, और ये क्योंकि आयन है तो आयंस लिख दिया, ठीक है। बिल्कुल इस तरह से इसका भी यही है, हेक्सा एक्वा आयरन और थ्री। अब हम इसका रिएक्शन है बेस के साथ, तो पेपर में सवाल यही आएगा कि आप जो है वो आयरन टू के जो कंपाउंड्स हैं उनका बेस के साथ रिएक्शन। अब इसमें देखें, बज़ाहिर तो आपको ये मुश्किल लग रहा है लेकिन बिल्कुल है बिल्कुल आसान। सबसे पहले इसमें देखें कि ये चीज़ आप ये देखें कि ये जो आपका जो भी इसके ऊपर चार्ज है, जो भी इसके ऊपर चार्ज, यानी अगर इसके ऊपर जो है वो प्लस टू का चार्ज है तो प्लस टू चार्ज होगा, तो इसका मतलब क्या है कि इस प्लस टू के चार्ज ने जो है वो दो जो है वो ओ एच को क्या करना है, कंज्यूम करना है, ठीक है। यहाँ दो आपके यूज़ होंगे, ठीक है। अब ये बेस के तौर पर एक्ट हो रहा है। अब यहाँ पर देखें हमारे पास इस तरह करके ना छः वाटर मॉलिक्यूल मौजूद हैं, एक वाटर मॉलिक्यूल है, फिर ये दूसरा है, ठीक है, इस तरह करके छः हमारे पास क्या है आपके पास मौजूद हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखें कि जब हम बेस को यूज़ कर रहे हैं, ओ एच को यूज़ कर रहे हैं, तो ये जो दो ओ एच हैं ये क्या करेंगे, इस में से दो एच आयन को निकाल के ले जाएंगे, ठीक है। तो जब दो आयन को निकाल के ले जाएंगे तो यहाँ पर टोटल जो वाटर के मॉलिक्यूल बचेंगे वो कितने बचेंगे, वाटर के मॉलिक्यूल जो बचने हैं या वाटर के मॉलिक्यूल जो है वो आपके बचने हैं चार, ठीक है, ये चार बच गए। अब दो तो एच आयन निकल चुके हैं, तो जाहिर बात है यहाँ पर दो ओ एच आयन जो है वो यहाँ पर क्या होंगे, मौजूद होंगे, और यहाँ पर आपका क्या जाएगा, टू वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। अच्छा, पहले जो ये सॉल्यूशन होता है ना, ये इसका ग्रीन सॉल्यूशन होता है, ये क्या होता है आपका ग्रीन सॉल्यूशन होता है, ठीक है। अब ग्रीन सॉल्यूशन है क्योंकि आयन है तो वो सारे के सारे क्या होते हैं, डिसॉल्व हो जाए, पूरा कंप्लीट क्लियर सॉल्यूशन ये बनता है, ठीक है। लेकिन जब आप इसको बेस के साथ ये करवाते हैं तो यहाँ पर जो है वो आपके पास क्या आता है, ये पीपीटी आ जाते हैं। अब यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर कोई भी चार्ज मौजूद नहीं है क्योंकि यहाँ नेगेटिव आ चुका है और ये नेगेटिव जो है इसके साथ मिलके इसको न्यूट्रल बना चुका है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब इस तरह इसको भी देख लें आपके पास यहाँ क्योंकि तीन है तो ये तीन क्या करेंगे, तीन ओ एच आयन क्या करेंगे, कंज्यूम करेंगे, ठीक है। अब देखें इसमें छः वाटर मॉलिक्यूल हैं, तो छः में से जो तीन वाटर मॉलिक्यूल होंगे, तीन जो है वो आपके ओ एच आयन आपके निकल जाएंगे, तो यहाँ पर तीन वाटर मॉलिक्यूल बचेंगे, ठीक है, और थ्री जो है वो यहाँ पर ओ एच आयन बचेंगे और यहाँ पर जो है वो थ्री वाटर मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक है। यहाँ तक स्टूडेंट आपको जो है उम्मीद है कि यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अच्छा, इसमें अब देखिए कि अब देखें ये जो सॉल्यूशन होता है ना, ये आपका येलो रंग का होता है क्योंकि प्लस थ्री हमने देखा इसका जो होता है ये आपका ये ग्रीन कलर का होता है, ये येलो का होता है, और इसके जो है ना ये ब्राउन प्रेसिपिटेट्स यहाँ पर आपके बन जाते हैं, ठीक है। ये इक्वेशन आपको समझ में आ गई। अब इसी तरह से यहाँ पर है रिएक्शन विद अमोनिया। अब अमोनिया जो है वो बेस के तौर पर भी एक्ट करता है और जो है वो लिगेंड के तौर पर भी एक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अमोनिया जो है बेस के तौर पर एक्ट कर रहा है। अब सिंपल सा रिएक्शन अभी हम पढ़ चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर प्लस टू है तो ये टू जो है वो यहाँ पर टू इसको यूज़ करेगा। जब टू यूज़ करेगा तो यहाँ पर देखें ये एफ ई प्लस टू, यहाँ पर आपके चार वाटर बचेंगे, ये आपके चार वाटर आ जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर दो ओ एच हो जाएंगे, ठीक है, ये न्यूट्रल हो जाएगा और यहाँ पर एन एच फोर आइंस आपके बन जाएंगे, ठीक है, फोर ओ एच आइन जो है वो आपके बन जाएंगे। यहाँ तक आपको मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। इसके बाद अब देखें कि अगर हम जो है वो थ्री के साथ हम इसको रिएक्ट कर रहे हैं तो अब ये इक्वेशन अब आप खुद भी लिख सकते हैं कि तीन है तो यहाँ पर आपका थ्री आ जाएगा, तो आ जाएगा एफ ई प्लस और ये वाटर, ठीक है, और ये आपका आ जाएगा सिक्स, सिक्स तो नहीं है क्योंकि तीन निकल चुके हैं, थ्री आएगा, यहाँ पर आपका जो है वो थ्री ओ एच आएगा, ठीक है, और यहाँ पर जो होगा थ्री अमोनियम आइंस जो होंगे वो यहाँ पर बन जाएंगे। तो इसमें ये जो एक बात है ये आपको समझ में आ चुकी होगी, ये भी आपने लिख लिया होगा, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद जो है वो रिएक्शन जो है वो कार्बोनेट के साथ। अब कार्बोनेट पे भी आपको पता है कि यहाँ पर प्लस टू है, ठीक है, प्लस टू है तो ज़ाहिर बात है यही बेस है, तो ये क्या करेगी एफ ई ये से जो है वो ये दो एच आयन निकाल लेगी, तो यहाँ बचेंगे टोटल चार, ये बचेंगे ओ एच, ठीक है, और यहाँ पर आपका आपको पता है ये कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो है ये बना लेंगे, ठीक है, क्योंकि दो हैं तो दो। और अगर आप सिंपल सा इक्वेशन में लिखें तो ये आपका F E plus ferric carbonate, ferrous carbonate जो है वो आमतौर पर रिएक्शन में ये बना लेता है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखें ये जो है, अब इसमें देखें अगर प्लस थ्री के साथ होता तो ज़ाहिर सी बात है होना कुछ नहीं था, यहाँ थ्री है, यहाँ पर क्योंकि टू है तो यहाँ पर आ जाता थ्री। अब क्योंकि थ्री को कंज्यूम करता तो ये थ्री आ जाता है यहाँ पर, यहाँ भी थ्री आ जाता और ये जो है वो थ्री कार्बन, यहाँ पे टू है तो टू कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक रिएक्शन होता है with, with thiocyanate with S C N, ठीक है। तो एस सी एन में देखें सिंपल सा होता है ये कि अब यहाँ पर ये एस सी एन जो है ये जो है वो डिस्टिंग्विश टेस्ट होता है किसके दरमियान, Fe+2 और Fe+3 के दरमियान। Fe+2 ये रिएक्शन शो नहीं करता और जो Fe+3 होता है वो रिएक्शन ये आमतौर पर शो करता है, ठीक है। अब इसका रिएक्शन सिंपल सा ये होता है कि यहाँ पर देखें कि ये जो है वो बेस नहीं है, ये लीगेंड है। तो लीगेंड क्या करता है, लीगेंड का काम सिर्फ ये होता है कि जितने वो रिप्लेस करवा रहा है ना, तो वो अगर एक है तो ये एक जो है वो इसमें से रिप्लेस कराएगा तो एक वाटर निकल चुका है, तो इसकी जगह एक एस सी एन यहाँ पर आ जाएगा, थायोसाइनाइड आ गया और यहाँ पर जो है वो आपका वाटर आ जाएगा, ठीक है। और इसकी कलरेशन जो होती है वो रेड ब्लड कलरेशन होती है और ये डिस्टिंग्विश टेस्ट होता है Fe+2 और Fe+3 के दरमियान। तो स्टूडेंट आपने देखा कि हमने जो है इसके अंदर जो रिएक्शंस थे वो हमने जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं आयरन के। इन इक्वेशंस को आप पढ़ लीजिए इंशाल्लाह जो है अब नेक्स्ट में हम क्रोमियम के रिएक्शंस को हम पढ़ेंगे।